परिचे पुष्पी पौधों में लेंगिक जनन को समझना, पुष्प की संदचना को समझना, बीजों की संदचना और उनके प्रकारों को पहचानना, एक लिंगी पुष्प की संदचना को समझना, दुई लिंगी यानि उभै लिंगी पुष्प की संदचना को समझना, अलिंगी पुष्प की संदचना को समझना, उभै लिंगा श्रई और एका लिंगा श्रई पौधों को पहचानना, पुष्प के कारियों को समझना, पुष्प क्रम की संदचना तथा उसके प्रकारों को पहचानना, परागन की प्रक्रिया और उसके प्रकारों को समझना, निशेचन की प्रक्रिया को समझना, बीजांड की संदचना को पहचानना, युग्मक संलयन की प्रक्रिया को समझना, जनन की लैंगिक प्रनाली यानि विधी का महत्व लेंगिक जनन संतती में गुड़ों की विविदता को बढ़ाता है युक्मक में जीनों के नई जोड़ों को पासलाने के परिणाम सरूप आनुवण्श की ये विविदता बढ़ जाती है जनन के दोरान दो अलग-अलग जीवों के डिने के मिलने से नई जाती की उत्पत्ती में यह प्रमुख विशिस्ट भूमी का निभाता है पुश्पी पौधों में लेंगिक जनन प्रारंभिक अवस्था में पौधे पत्तेदार या काईक चरण में होते हैं तथा जब विविध्धी तथा जनन करते हैं अथवा प्रजनन चरण में तब उन पर पुश्प बनते हैं इसलिए हम यह कह सकते हैं कि पुश्प पौधे के जननिये भाग होते हैं पुश्प पुश्प पौधे का एक चमकीले रंग का जननिये भाग है पुष्प के डंठल को पुष्प वरिंत यानि पैडिकल कहते हैं पुष्प वरिंत का फूला हुआ चप्टा सिरा पुष्पासन यानि थेलेमस बनाता है पुष्पासन यानि थेलेमस से पुष्पिये यानि फ्लोरल पत्तिया निकलती हैं जोकी चार प्रकारगी होती हैं बाहे दल, दल यानि पंखुडी, पुंकेसर और अंडप बाहे दल और दल यानि पंखुडी पुश्प के जनन के लिए अनावश्यक भाग हैं, जबकि पुश्प के अवश्यक भागों का निर्माण करते हैं, तथा इन में जनन कोशिकाएं पाई जाती हैं. बाहे दल या कैलिक्स हरे रंग के होते हैं, तथा पुश्प का बाहरी चक्र बनाते हैं. दल यानि पंखुडी या कोरोला बाहे दल के बाद स्थित होते हैं, ये अधिकतर रंगीन होते हैं, तथा कीटों को परागण के लिए आकर्शित करते हैं. पुंकेसर या पुमंग डल यानी पंखुडी के बाद स्थित होते हैं कतेक पुंकेसर वृत सद्रिश डंठल तंतू और चप्ती घुंडी सद्रिश पराग कोश से बना होता है। पराग कोश में पराग पुटियां यानि पोलन सैक पाई जाती हैं, जो की पराग कन का निर्मान करती हैं। पुंकेसर पुष्प के नर्भाग को प्रदशित करता है। अंडप या जायांग पुष्प का मादा भाग होता है और पुष्प के बीच का भाग बनाता है। अंडप फूले हुए आधारिये अंडाशय, मध्य वर्तिका और उपरी घुंडी सद्रिश भाग वर्तिकागर को दशाता है। अंडशय, बीजांड धारन करता है, जो कि बीच में बदल जाते हैं। फल बीजों को गेरते हैं तथा उन की रक्षा करते हैं। बीज, बीज परिपक्व बीजांड होते हैं, बीज के अंदर भृून तथा संचित भोजन पाया जाता है, जोकि अंकुर बनने के समय विक्सित हो रहे भ्रून के द्वारा प्रयोग में लाया जाता है। एक बरिपक्व बीज दो महतपून भागों से मिलकर बना है, जो की इस प्रकार है बीजावरन और भ्रून। बीजावरन एक सक्त परत होती है जो की बीज के आंतरिक भागों की रक्षा करती है। भुरून, मोलांकुर, प्रांकुर और बीज पत्रों से मिलकर बना होता है। मोलांकुर नवीन जड़ बनाता है तथा प्रांकुर नवीन तने का निर्मान करता है। बीज एक बीज पत्री तब कहलाता है जब उसमें एक बीज पत्र पाया जाता है तथा दुई बीज पत्री जब उसमें ब्रून पोश रही तब होता है जब उसमें ब्रून पोश उपस्थित नहीं होता है। क्रिया विधी चलिए, बीच की सनचना को भलिभाती समझने के लिए एक क्रिया विधी करते हैं। हमने कुछ चने के बीजों और कुछ मक्य के बीजों को रात भर जल में डुबो कर रखा। अगले दिन सुबा हमने उन बीजों का अतिरिक्त जल निकाल कर उन बीजों को एक गीले कपड़े में लपेट कर एक दिन के लिए रख दिया। अगले दिन हमने दोनों तरह के बीजों को दो भागों में बांड़ दिया। हम देखते हैं कि चने के बीजों में बीजावरन, मुलांकुर, प्रांकुर और दो बीजपत्र उपस्तित होते हैं। एक लिंगी पुष्प वे पुष्प जिन में या तो पुंकेसर या स्त्रीकेसर पाया जाता है। उन्हें एक लिंगी पुष्प कहते हैं। उधारन, पपीदा, तर्बूज। दुईलंगी पुष्प वे पुष्प जिन में पुंकेसर और स्त्रीकेसर दोनों पस्तित होते हैं। उन्हें दुईलंगी या उभैलंगी पुष्प कहते हैं। उधारन, मटर, हिबिसकस और सर्चूं। अलिंगी पुष्प वे पुष्प जिन में पुंकेसर और स्त्रीकेसर दोनों ही अनुपस्तित होते हैं। उन्हें अलिंगी पुष्प कहते हैं। उधारन, आम, काजू। उभै लिंगा श्रई तथा एका लिंगा श्रई पुष्प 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 जाते हैं। उधारन मक्का, कद्दू और अरंडी वे पौधे जिन में केवल एक प्रकार के एक लिंगी पुष्प पाए जाते हैं, एका लिंगा श्राई पौधे कहलाते हैं। उधारन खजूर का पेड और शेहतूत। पुष्प के काडरे पुष्प में नर जननांग, पुंकेसर तथा मादा जननांग अंडप पाए जाते हैं। पुष्प पौधे का वह भाग है जो की लेंगिक जनन में भाग लेता है। अंड़ाशय परिपक्व होकर फल का निर्माण करता है, जिसमें बीज उपस्थित होते हैं। पुष्प क्रम पुष्प सदैव अकेले नहीं पाए जाते हैं। ऐसे पुष्प जो की आकार में छोटे होते हैं, वे अधिकतर गुच्छों में पाए जाते हैं। वह अक्ष जिस पर की पुष्पों का गुच्छा लगा होता है, पुष्प क्रम कहलाता है। ये अंतस्त अथवा कक्षिय हो सकता है। फूल को भी पुष्पुक्रम का एक अच्छा उधारण है. परागन पौधे का नया बीज तब बनता है जब एक नर्युगमक जो की परागकन में उपस्तित होता है, एक मादा युगमक जो की बीजांड में उपस्तित होता है, के साथ सनलेथ होता है. एक बुंकेसर के परागकोष से अंडप के वर्ति काग्र तक परागकन के स्थानांतरित होने को परागन कहते हैं. परागन कई अभी कर्मकों यानी कारकों जैसे कीडे, पक्षी, मनिश्य और जल के द्वारा स्थानांतरित होते हैं. परागण दो प्रकार का होता है, स्वापरागण और परपरागण. जब पराकण एक पौधे के पुष्प के पराकोश्ट से उसी पुष्प या अन्य पुष्प के वर्ती कागर तक स्थानांत्रित होते हैं, तो उसे स्वापरागण कहते हैं. जब पराकण एक पौधे के पुष्प के पराकोश से उसी जाती के दूसरे पौधे के अन्ने पुष्प के वर्तिकागर तक स्थाना अंत्रित होते हैं, तो उसे पर-परागण कहते हैं। निशेचन पराकण का वर्तिकागर पर गिरने के पश्चाद अगला चरण निशेचन होता है। पराग नलिका से नीचे जाकर अंडाशय में मादा युगमक की तरफ पहुँच कर वृध्धी करता है। पराग नलिका में दो नर युगमकों का निर्मान होता है। एक नर युगमक पराग नलिका से नीचे चला जाता है। पराग नलिका अंडाशय के बीजांड में प्रवेश करती है। पराग नलिका का सिरा फट जाता है और नर युगमग पराग नलिका से बाहर निकलाता है। अंडाशाय में पराग का नर युगमक, बीजांड में उपस्थित, मादा युगमक अथवा अंड के केंद्रक से जोड़कर निशेचित अंड का निर्माण करता है, जिसे युगमनज कहते हैं। निशेचित के पस्चात युगमनज कई बार विभाजित होकर बीजांड में भुरून का निर्माण करता है, तब बीजांड एक सख्त आवरण का विकास करता है और बीज बन जाता है। बीज पौधे की जननिय इकाई है, ये अपने अंदर भविशिक के भुरून को रखते हैं, जोकी बाद में अंकुर में विक्सित हो जाता है। बीजांड बीजवाले पौधों में बहुत छोटी सी सनचना भुरून कोश होती है, जोकी बीजांड काई से घिरी होती है और निशेचन के पश्चात बीज में विक्सित हो जाती है। इसके तीन भाग होते हैं, अध्यावरण इसकी बाहरी परत बनाता है, बीजांड काई यानि गुरू बीजांड थानी तथा गुरू बीजांड युक्त मादा युग्मकोद भिद यानि गुरू युग्मकोद भिद इसके मध में स्थित होता है। गुरु युगमकोद भिद जो की पुषपी पौधों में भुरून कोश भी कहलाता है. निशेचन के लिए एक अंड कोशिका या कई समोहों में अनेक अंड कोशिकाओं का निर्मान करता है. निशेचन के पश्चात बीजांड एक बीज में विक्सित हो जाता है. युगमक सनलयन एक नर युगमक अंड से सनलयत होकर दुई गुनित युगमनज बनाता है. इसे युगमक सनलयन कहते हैं. मेरू रज्जू प्रतिवर्ती क्रियाओं को नियंतरित करता है और संदेशों को शरीर के विभिन भागूं तथा मस्तिश्क तक समवहित करता है. त्री सनलयन दूसरा नर युगमक दुई तियक केंद्रक के साथ सनलयत होकर प्रात्मिक भुरून पोश केंद्रक बनाता है. इसे त्री सनलयन इसलिए कहते हैं क्यूंकि सनलयन प्रक्रिया में तीन केंद्रक सम्मिलित होते हैं. एक नर युगमक और दो धुरुविय कोशिक दूई निशेचन हलके होते हैं, किन्तु मूम से ढके होते हैं। खाने योग के पराग रोसा, मैगनोलिया और क्लीमेंटिस के द्वारा बनाये जाते हैं। जोस्टेरा में सबसे लंबा पराग लगभग 2500 माइक्रो मीटर लंबाई का पाया जाता है। जबकि मयोसोटिस में सबसे छोटा पराग लगभग 2.5 से 3.5 माइक्रो मीटर लंबाई तक का पाया जाता है। एरित्रीन में कवों और गिलेरियों के द्वारा परागन होता है। वायों में पराग की उपस्थिती के कारण प्रत्यूर जिता यानि एलर्जी अभिक्रिया होती है, जिसके कारण हे बुखार हो जाता है। निशेचन के बिना अंड के विकास को अनिशेक जनन कहते हैं। निशेचन के बिना फल बनने की प्रक्रिया को अनिशेक फलन कहते हैं। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। उच्च पादपों के जननभाग पुष्प में स्थित होते हैं। पुंकेसर पौधे का नर जननभाग होता है। अंडप पुष्प के केंदर में स्थित होता है तथा मादा जननभाग होता है। परागोश से वर्ती कागर तक परागण का स्थनांतरण परागण कहलाता है। परागण दो प्रकार का होता है। स्वपरागण और परापरागण। अंडाशय पक्कर फल बन जाती है फल बीजों को मुक्त यानि छोड़ने में सक्षम होते हैं प्रतियक बीज में एक भावी पौधा होता है जो की अंकुरित होकर एक नया पौधा उत्पन्न करता है